गाइज्स के आप जानते हैं कि मधुमाखी डंक मारने के बाद अपने आप ही मर जाती है ऐसा क्यों होता है चलिए मैं आपको बताता हूँ दरसल मधुमाखी के डंक का आकार आरी नोमा यानी की सेरेटर सेप का होता है जो कि हमारे सरीर में घुस्तो बड़ी आसानी से जाता है लेकिन निकल नहीं पाता और सरीर के अंदर ही टूट जाता है मध्योंखी के सरीर का इससा तूट जाने के बाद उसका जीवी तरह पाना समभब नहीं हो पाता और वह वही पर मर जाती है यहीं वजह हैं कि मधिवंखी के डंक से पिडिट व्यक्ति के उपचार करते वख उसके सरीर मेंसे डंक को बाहर निकालना परता है वीडियो अच्छी लगए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा